नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे PROFIT AND LOSS का पार्ट नंबर नाइन। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। पहला सवाल है, करा एक दुकानदार ने एक इलेक्ट्रिक ब्लेडर को इतने परसेंट की हानि पर बेचा, अगर उसने इसे इतने रुपए अधिक में बेचा होता तो उसे आठ परसेंट का लाभ होता। तेरह परसेंट के लाभ के लिए उसे कितने में बेचना चाहिए? सबसे पहले देखो यहाँ पर three point two, three point five percent लिखा, वो भी हानि में था, और इधर आठ परसेंट जब था वो क्या था भाई, प्रॉफिट में था। दोनों जुड़ जाएंगे, यानी कि आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट का मान दिया गया था one seventy two point five, हमें एक सौ तेरह का मान निकालना था बस। भाई देखो यहाँ पर सौ की कोई चीज़ थी, तीन दशमलव पाँच की अगर हानि में बेचते तो सौ से चार घटा देंगे, छियानवे दशमलव पाँच में बेचते हम। अगर हमें आठ परसेंट का लाभ होता तो एक सौ आठ में बेचते, लेकिन हमें चाहिए तेरह परसेंट का लाभ तो हम एक सौ तेरह में बेच देंगे। इन दोनों के सेलिंग प्राइस में हमारे डिफरेंस दिया गया था, यानी कि हम घटाएंगे तो दस से पाँच गया पाँच हो गया, और इधर सात से छः गया एक हो गया, और दस से नौ गया एक। हमारे हिसाब से डिफरेंस ये आया तो हमने वही चीज़ डायरेक्ट मान ली। ये चीज़ आपको बता भी चुके थे, इधर लॉस हो रहा है इधर प्रॉफिट हो रहा है, दोनों को कुल मिलाकर हम जोड़ देते हैं, घटाते हैं। भाई घटाते कैसे हैं, जैसे यहाँ पर आठ परसेंट लिखा, इधर लिखा थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, तो आठ माइनस का करेंगे और ये माइनस का तीन, तीन दशमलव पाँच ऐसे करके, क्योंकि वहां पर लॉस हो रहा है। तो ये पॉइंट से पॉइंट चला गया, इधर करेंगे पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, इधर करेंगे पाँच तीन पंद्रह, दो बच गया, पाँच चौकू बीस हो गया, दो बचा और पचाम पच्चीस हो गया। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, तेईस से काट लें क्या, तेईस एकम तेईस हो गया, बचा ग्यारह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गया, और पंद्रह एकम पंद्रह और चार उन्नीस हो गया, पंद्रह एकम पंद्रह और एक सोलह हो गया, यानी कि सोलह कहीं लिखा, सोलह पचानवे आंसर। अगला सवाल, ए एक वस्तु को बी को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, बी उसे सी को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, सी के लिए तीन सौ साठ रुपए का भुगतान करता है, ए का बताना बहुत आसान है, तीन सौ साठ बटे में बारह कर देंगे, इसके ऊपर बारह, बारह तिया छत्तीस हो गया, ऊपर दुनिया भर के जीरो में पता है, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ, कहीं ढाई सौ लिखा, आंसर लगा दो बस। भाई अब इसमें आपको ऐसे तो लिखना नहीं है, ए ने कुछ बेचा होगा एक सौ बीस के लाभ पर, फिर एक सौ बीस के लाभ पर इसने भी बेच दिया किसी को, फिर ये लास्ट में तीन सौ साठ बना जाके, इतना नहीं लिखना है, ठीक है। एक व्यापारी द्वारा दो वस्तुएं बेची जाती है, उनमें से एक को बीस परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, इसका विक्रय मूल्य अन्य वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है जिसे बीस परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, लगभग प्रभावी लाभ परसेंटेज बताना है। देखो पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, यानी कि एक बटे पाँच हो गया, यानी कि पाँच की वस्तु छः रुपये में बेची जाती है। ये हो गया सीपी हो गया, ये हो गया एसपी।
अब कह रहा था विक्रय मूल्य अन्य वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है जो 20 परसेंट की हानि पर बेचा जाता है। इसका भी मतलब एक बटे पाँच, यानी कि पाँच से ये चार में बेचा गया। तो कह रहा था विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य बराबर है, ये समझने की कोशिश करना, ये सवाल में यहाँ पर नया लिखा है विक्रय मूल्य अन्य वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है। तो ये जो छः और पाँच का एलसीएम तीस होता है, इसमें छः का गुणा करेंगे, इसमें पाँच का गुणा करेंगे तो सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस बराबर हो गया। तो इसमें भी हमें पाँच का करना पड़ेगा और इसमें भी हमें चार का करना पड़ेगा। तो अब एक चीज़ बताओ भाई, यहाँ से हमने देखा हमें एक का प्रॉफिट हो रहा था, तो एक गुणे में पाँच कर देंगे यानी कि पाँच का प्रॉफिट हो गया। यहाँ से हमें देखो पाँच से चार में बेच रहे, एक का लॉस हो रहा था, तो यहाँ पर छः का गुणा होगा ना, यहाँ पर छः का, तो यहाँ पर छः गुणे में एक यानी कि छः का लॉस हो जाएगा। कुल मिलाकर एक रुपए का हमें क्या हुआ, लॉस हुआ है, तो एक का लॉस हुआ है। टोटल कॉस्ट प्राइस कितना है, यहाँ पर करेंगे ये पचम पच्चीस हो गया, इधर किया छः पंजे तीस हो गया, यानी कि तीस बीस पचास पचपन रुपए रहा टोटल। ऊपर सौ कर देंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच हो गया, और इधर करेंगे ग्यारह एकम ग्यारह और बचा कितना है नौ, तो पॉइंट लगाएंगे जीरो, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, तो वन पॉइंट एट परसेंट के लॉस होगा। तो ये आंसर आ गया। ठीक है, अगला सवाल, एक व्यक्ति ने अपनी घड़ी एक सौ चवालीस रुपए में बेची और लागत मूल्य के बराबर लाभ का परसेंटेज प्राप्त किया, घड़ी की कीमत ज्ञात कीजिए। यानी कि अगर लागत मूल्य हमारा x है तो प्रॉफिट भी हमारा कितना हो गया, x परसेंट ही हो गया, यानी कि x परसेंट बढ़ाएंगे तो हंड्रेड प्लस का यहाँ पर ऐसे कर लो x परसेंट, तो x बटे में सौ हो जाएगा। इसका मान दिया गया था एक सौ चवालीस, यानी कि यहाँ से करेंगे तो बनेगा जाके क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो हम ऑप्शन का सहारा ले लेते हैं भाई, क्योंकि घड़ी की कीमत हमने x मानी ना, वो तो हमें दी गई होगी ऑप्शन में, तो हम रख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे आसान अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस यानी कि अस्सी रख दें तो अस्सी, हंड्रेड प्लस का अस्सी, तो ये कितना बन गया एक सौ अस्सी बन जाएगा, और गुणे में अस्सी, अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस यानी कि डबल जीरो, ये आंसर हो जाएगा, सेटिस्फाइड हो गया। अगला सवाल, बत्तीस संतरे एक रुपए में बेचने पर एक आदमी को इतने की हानि होती है, बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए कितने संतरे एक रुपए में बेचे जाने चाहिए। तो देखो बत्तीस संतरे बेचने पर चालीस परसेंट की हानि हो रही है, यानी कि अगर एक एक रुपए में बेचा ना तो एक संतरा इतने रुपए का हो गया, ये चालीस परसेंट की हानि के बराबर था, यानी कि चालीस परसेंट हानि तो बचा कितना, साठ परसेंट हो गया। तो सौ परसेंट बराबर निकालेंगे तो एक बटे में बत्तीस और इधर यहाँ पर हो गया गुणे में सौ बटे में साठ, ये क्या बन गया, ये कॉस्ट प्राइस बन गया। अब जब हम एक सौ बीस बराबर निकालेंगे तो हमारा सेलिंग प्राइस बन जाएगा एक बटे में बत्तीस। हम काट भी सकते हैं लेकिन काट नहीं रहे, हम लिख के बस दिखा रहे हैं आप लोगों को कि हाँ हम लोग ऐसा कर सकते हैं। तो ये एक सौ बीस हो जाएगा बटे में ये सौ वाला, ये सौ परसेंट नीचे आ गया। ठीक है, अब हमें एक रुपए में बेचना है, यानी कि रुपए हमने ऊपर लिखे, देखो यहाँ पर रुपए लिखा और यहाँ पर वस्तु लिखी है।
तो इसका मतलब एक बटे में एक का हमने कर दिया गुणा और भाग, तो ऊपर वाले एक को टच नहीं करना क्योंकि हमें रुपए से ही वस्तु निकालनी है। बाकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। दो जीरो ये चले गए, इधर करेंगे बारह कम बारह, बारह पंजे साठ हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, यानी कि सोलह आ जाएगा। यानी कि एक रुपए में हमें सोलह वस्तुएं बेचनी होंगी, जिससे हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। अगला सवाल, एक आदमी एक वॉशिंग मशीन को इक्कीस हजार छह सौ रुपये में बेचता है, जिससे आठ परसेंट का लाभ होता है। बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे किस कीमत पर बेचना चाहिए? यानी कि एक सौ आठ का मान दिया गया था two one six double zero, हमें एक सौ बीस का मान निकालना था। तो ये तो देखो दो गुना हो रहा था ना सीधा सीधा, तो बारह दूनी चौबीस कहीं लिखा है आंसर, आसान था ये तो। एक फल विक्रेता सोलह संतरे बयालीस रुपए में बेचता है, जिससे पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। उसने बयालीस रुपए में कितने संतरे खरीदे? अब देखो अभी इस टाइप का सवाल कर चुके हैं, यहाँ पर इतने में बेचता है, कहने का मतलब है बयालीस रुपए में सोलह संतरे, तो एक संतरे का हो गया। ऊपर हमने क्या लिखे, रुपए लिखा, नीचे हमने वस्तु लिख दी, ठीक है। लेकिन ये जो सेलिंग प्राइस था वो 125 पर के बराबर था, क्योंकि हमें 25 परसेंट का प्रॉफिट और ये सेलिंग प्राइस हो गया। अगर हम 100 बराबर निकालेंगे, 100 बराबर तो हमारा कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। तो यहाँ से लिखेंगे बयालीस बटे में सोलह बटे में 125 गुणे में 100 हो गया। अब यहाँ पर देखो कह रहा था बयालीस रुपए में, तो हम यहाँ पर बयालीस बटे में बयालीस कर देंगे। अभी तक एक रुपए की बात हो रही थी, अब बयालीस की बात आ गई। तो रुपए देखो हमने यहाँ पर ऊपर लिखे थे, तो इस बयालीस को हम बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। इसके अलावा हम कैलकुलेशन कर लेंगे, बस आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से देखो ये बयालीस से बयालीस कैंसिल आउट हो गया, पच्चीस चौकू सौ हो गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, चार चौकू सोलह हो गया, यानी कि बयालीस रुपए में हमें बीस बेचनी, मतलब बयालीस रुपए में बीस खरीदी थी। अब ये खरीदने वाला ही क्यों आया, क्योंकि सौ बराबर कॉस्ट प्राइस निकाल लिया ना, तो बयालीस रुपए रुपए ऊपर लिखे थे जो हमने बिल्कुल टच नहीं किए, नीचे बीस आ गया। तो देखो जैसे यहाँ पर लिखा था बयालीस में सोलह खरीद बेची थी, हमने बयालीस में सोलह बीस खरीदी थी, ठीक है। अगला सवाल, सबिया ने अपनी दुकान के लिए आठ रुपए प्रति कप की दर से 240 कप खरीदे। परिवहन के दौरान 24 कप क्षतिग्रस्त हो गए और उसने शेष कपों को बारह रुपए प्रति कप की दर से बेच दिए। उसका कुल परसेंटेज लाभ बताइए। देखो 240 कप आठ रुपए प्रति कप से खरीदे, यानी कि ये सीपी हो गया। 24 खराब हो गए, यानी कि 240 से ये 24 खराब हो गए, यानी कि 240 से 20 गया 220, चार और कम कर दो 216 बचा, यानी कि 216 को उसने 12 के हिसाब से बेच दिया, तो ये क्या हो गया, सेलिंग प्राइस हो गया। अब यहाँ से हमें कुछ करना है, कुछ भी नहीं करना, बस इसी की कैलकुलेशन कर लेनी है। तो ये हो गया हमारे पास बारह दूनी चौबीस हो गया, और इधर करेंगे तो आठ दूनी सोलह हो जाएगा, पाँच बचेगा, आठ सत्ते छप्पन हो गया, यानी कि बीस की चीज़ हमने सत्ताईस में बेच दी, सात का प्रॉफिट लिया किस पर, बीस पर, गुणे में सौ, सात का मल्टीपल भी एक ही था वैसे, तो आंसर क्या आ गया, पैंतीस परसेंट। अगला सवाल, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का पाँच बटे चार है तो लेन देन में प्राप्त लाभ बताना। भाई क्रय मूल्य हमने मान लिया चार, चार का पाँच बटे चार करेंगे तो विक्रय मूल्य पाँच रुपए हो गया। प्रॉफिट कितने का लिया, एक रुपए का, किस पर, चार पर, गुणे में सौ, आंसर क्या आ गया, पच्चीस परसेंट। अगला सवाल, अब यहाँ पर देखो राम ने पांच केले बीस रुपए में खरीदे, ठीक है, एक केला कितने को हो गया, बीस बटे में पांच, उन्हें तीन की दर से पंद्रह रुपए में बेच दिया, यानी कि एक का कितना हो गया, बस, यानी कि यहाँ पर पांचों को बीस हो गया, तीन पंजे पंद्रह हो गया, प्रॉफिट एक रुपए का लिया, किस पर, चार पर, गुणे में सौ कर दो, पच्चीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु श्रीमान एक्स को 20 परसेंट के लाभ पर बेची जाती है, श्रीमान एक्स इसे श्रीमान वाई को 25 परसेंट के लाभ पर बेचते हैं, श्रीमान वाई वस्तु के लिए इतने रुपए भुगतान करते हैं, तो मूल विक्रेता के लिए लागत मूल्य क्या था। मूल विक्रेता हमारे पास ऐसी तो था, बस 225 बटे में हो जाएगा 125 और बटे में हो जाएगा 12, इसकी कैलकुलेशन कर लो, 25 नहीं में 225, 25 पंजे 125 हो गया, इधर करेंगे तो 18 पंजे 90 हो जाएगा, इधर करेंगे तो 12 कम 12, 12 पंजे 60, कहीं 15 लिखा है आंसर। अब यहाँ पर जीरो वगैरह का हम महत्व तो नहीं दे रहे हैं, नहीं तो जीरो वगैरह लगाने लगोगे तो क्या मतलब बनेगा, हमें पता ऊपर दुनिया भर के जीरो आ रहे हैं, तो हम कैलकुलेशन उसी हिसाब से करेंगे ना। ऑप्शन जब तक नहीं चाहेगा तब तक एक्स्ट्रा काम नहीं करने का भाई। अगला सवाल, एक वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति इतने की हानि और 10 परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना बेचा जाना चाहिए। भाई देखो 15 परसेंट की हानि हो रही है, यानी कि ये 75 का मान, सॉरी 85 का मान दिया गया था, 110 का निकालना था, सत्रह पना पचासी, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, दो बाईस कहीं लिखा है आंसर। अब आप लोग क्रॉस चेक करना सही किया नहीं किया, अगर गलत हो तो बताना कमेंट बॉक्स में। बारह संतरे का क्रय मूल्य नौ संतरे के विक्रय मूल्य के बराबर है और दस संतरे पर छूट पांच संतरे पर लाभ के बराबर है, छूट का परसेंटेज बताइए। देखो बारह का सीपी बराबर में नौ का एसपी दिया था, यानी कि सीपी अपॉन में एसपी बराबर क्या हो गया, तीन त्रिका नौ, तीन चौकू बारह, ये एक संतरे का रेशियो आ गया। इस पर प्रॉफिट कितने का हो रहा है, एक रुपए का प्रॉफिट हो रहा है एक संतरे पर। यहाँ पर कह रहा था दस संतरों पर जो डिस्काउंट है वो पांच संतरे के प्रॉफिट के बराबर है, एक पर प्रॉफिट एक रुपए है तो पांच पे प्रॉफिट पांच का होगा, यानी कि डिस्काउंट कितना हो गया, एक बटे में दो हो गया। अब एक चीज बताओ कि हम छूट हमेशा मार्केट प्राइस पर देते हैं, बटे में एक बटे दो छूट दे दी, बन कितना गया, सेलिंग प्राइस बन गया, छूट देने के बाद सेलिंग प्राइस, तो मार्क प्राइस कितना आ गया, चार दूनी आठ, एक नौ बटे में दो आ गया, यानी कि एक बटे दो की हमें छूट दी गई किस पर, नौ बटे दो पर, गुणे में कर देंगे सौ, तो दो से दो कैंसिल, नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, यानी कि ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट का क्या हुआ, छूट दी गई। अगला सवाल।
यदि छूट और परसेंटेज लाभ दोनों 20 परसेंट है तो अंकित मूल्य पर क्रय मूल्य से कितने परसेंट अधिक है? कह रहा था छूट और परसेंटेज लाभ, देखो यहाँ पर कह रहा है 20 परसेंट डिस्काउंट और कह रहा था 20 परसेंट लाभ भी है। हमने आपको डायरेक्ट बताया था एमपी और सीपी का रेशियो बनाना। भाई जो भी डिस्काउंट होगा वो तुरंत यहाँ पर प्रॉफिट लिख लो, नहीं तो एल से लॉस भी लग रहा ना, तो ये डायरेक्ट 120 हो जाएगा, डिस्काउंट आ जाएगा सीपी के नीचे यानी कि 80 हो गया। 20 चौकू 80, 20 छक्का 120, 4 से 2 बढ़ गया, बटे में 4 गुणे में 100 हो गया, तो यहाँ पर 4 दूनी 8 यानी कि 25 दूनी 50 परसेंट अधिक है। अगला सवाल, एक वस्तु को बेचते समय इतने का लाभ और इतने की हानि के बीच का अंतर इतने रुपए है। भाई दोनों में क्या है, ये हानि और लाभ है, बहुत बार बता चुके, दोनों को जोड़ दो, 12 और 10 22 और 23 हो जाएगा। 23 का मान 161 दिया था, 119 का मान निकालना, 23 सत्ते 161 और गुणे में 119 कर दो, 7 नेम तिरसठ, यूनिट डिजिट से काम हो गया। 11 सत्ते 77 और 77 में 6 जोड़ देंगे तिरासी। अगला सवाल, अनुपमा ने एक वस्तु को 10 परसेंट के लाभ पर बेचा, अगर उसने इसे 20 रुपए और अधिक में बेचा होता तो 15 परसेंट का लाभ होता। पुस्तक का क्रय मूल्य बताना है। भाई देखो यहाँ पर भी लाभ है और यहाँ पर भी लाभ है, यानी कि एक्चुअल में क्या हुआ डिफरेंस, तो पाँच परसेंट का मान बीस दिया है, हमसे सौ परसेंट का मान पूछा है, तो ये पांचों को बीस यानी कि चार सौ रुपए। अगला सवाल, एक घड़ी पांच परसेंट की हानि पर बेची जाती है, यदि क्रय मूल्य बीस परसेंट अधिक होता और विक्रय मूल्य एक सौ पंद्रह कम होता तो इस बिक्री चालीस परसेंट की हानि होती, क्रय मूल्य बताइए। भाई देखो क्रय मूल्य सौ है, बीस परसेंट क्रय मूल्य बीस परसेंट अधिक होता, ठीक है, तो इसको बेचा गया इतने में, ये कॉस्ट प्राइस, ये सीपी एसपी हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर समझो बात को, पांच परसेंट की हानि पर बेची जाती, हमने बेच दिया, लेकिन ये 120 होता और विक्रय मूल्य 115 कम होता, ये तो नंबर में हो गया 115 कम, हमारा तो परसेंटेज में हिसाब किताब चल रहा ना, तो हम अभी तो उसी से बदला निकालेंगे। तो कह रहा था 40 परसेंट की हानि होती, भाई 40 परसेंट की इस पर हानि होती, तो जब 40 परसेंट की अगर हम हानि करेंगे तो 60 परसेंट बचेगा, यानी कि बहत्तर रुपए बचा। हमारे हिसाब से कितना कम हुआ है, तो पाँच से दो गया तीन, नौ से सात गया दो हो गया, तेईस हमारे हिसाब से क्वेश्चन में एक सौ पंद्रह, हमें क्रय मूल्य हमने सौ माना था, तो तेईस पंजे एक सौ पंद्रह यानी कि ये कितना हो गया पाँच सौ, ठीक है। अगला सवाल, पांच रुपए में छह नग के मूल्य पर खरीदी गई वस्तुओं को छह रुपए में पांच नग के भाव से बेचने पर होने वाला लाभ परसेंटेज बताइए। बहुत आसान है भाई, यहाँ पर छह नग खरीदे पांच बेच रहे, दोनों को बराबर कर दो, इसमें छह का गुणा इसमें पांच का, यानी कि सीपी हो गया पच्चीस और एसपी हो गया हमारे पास छत्तीस, बस खत्म हो गया। ग्यारह का प्रॉफिट लिया किस पर, पच्चीस पर, गुणे में सौ कर दो, पच्चीस चौकू सौ हो गया, ग्यारह चौक चवालीस हो गया। इसमें ट्रिक भी बताई जाती है कि ये फार्मूला वो फार्मूला, फार्मूला वगैरह सब ठीक है, लेकिन भैया बेसिक जितना जहां तक चल रहा है सुपर फास्ट स्पीड से हो सकता है ये, इसमें कुछ भी नहीं लिखना पड़ेगा। लेकिन वही बात है, अगर फार्मूला करना तो उनको याद करते रहो भाई।
ए बी को 25 परसेंट के लाभ पर तीन सौ रुपये में माल बेचता है, बी इसे 10 परसेंट की हानि पर सी को बेचता है। इस सौदे में सी का क्रय मूल्य ए के क्रय मूल्य के कितने परसेंट के बराबर है? हमें सी और ए से कंपेयर करना है। तो देखो ए अपॉन अगर बी कर दें और इनटू में बी अपॉन सी कर दें तो हमें डायरेक्ट ए और सी का रेशियो मिल जाएगा। तो हम वही कर रहे हैं। करा ए बी को 25 परसेंट के लाभ पर बेचता है, यानी कि पहली कंडीशन में अगर हम लिखें ए के लिए सौ रुपये रहा होगा तो 125 में वो बेच रहा होगा। अब दूसरी कंडीशन भी देख लो भाई, वो कह रहा था बी इसे 10 परसेंट की हानि पर सी को बेचता है, यानी कि दूसरी कंडीशन के लिए अगर बी का अगर सौ रुपये रहा होगा तो उसने नब्बे में बेच दिया, बस। यानी कि ए अपॉन सी का हम डायरेक्ट रेशियो बनाएंगे, जीरो से जीरो कट गया, या तो पच्चीस चौकू सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, दस बटे में नौ हो गया, यानी कि यहाँ पर पांच दूनी दस हो गया, चार दूनी आठ बटे में नौ। करा ए के क्रय मूल्य के कितने परसेंट के बराबर है, तो भैया ए का क्रय मूल्य ये है और इसके एक्स परसेंट के बराबर है कितना, सी का क्रय मूल्य नौ, यानी कि यहाँ पर करेंगे तो नौ गुणे में सौ बटे में आठ हो गया। सौ बटे में आठ का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह में नौ का गुणा कर दो, आठ नौ पन्ना पैंतालीस हो गया, बारह ने में एक सौ आठ और पाँच एक सौ तेरह हो गया, यानी कि एक सौ तेरह दशमलव पाँच कहीं लिखा है, बारह ने में एक सौ आठ, सॉरी एक सौ बारह होगा भाई, हम कहें ऑप्शन में तो एक सौ बारह दिख रहा, हमने गलत कर दिया क्या, चलो भाई माफ कीजिएगा, बाकी तो आप समझ गए होंगे डायरेक्ट कैसे कर सकते थे, ये तो तीन सौ आपको थोड़ा घुमाने के लिए दे दिया था। अगला सवाल, बाईस परसेंट छूट देने के बाद भी सत्रह परसेंट का लाभ होता है। भाई सिंपल है, मार्क प्राइस सत्रह परसेंट लाभ वाला आ गया, कॉस्ट प्राइस आ जाएगा छूट वाला, यानी कि अठहत्तर परसेंट हो गया। उसके क्रय मूल्य से कितना अधिक है अंकित मूल्य, भाई देख लो सत्रह से आठ गया तो नौ बच गया और दस से सात गया तो तीन हो गया, बटे में अठहत्तर गुणे में सौ हो गया, यानी कि कितना परसेंट हो गया, पचास परसेंट। बस अगला सवाल, चार परसेंट और छह परसेंट के लाभ पर किसी वस्तु के बिक्री मूल्यों के बीच नकदी का अंतर तीन रुपए है, दो बिक्री मूल्यों के अनुपात पता करें। तो देखो हमें बिक्री मूल्य का अनुपात चाहिए एक सौ चार और एक सौ छह, दो पंजे दस, दो दूनी चार हो गया, दो पंजे दस, दो तिया छह हो गया, यही आंसर हो गया। भाई आप यहाँ पर इस तरीके से देखो, अगर हम करते वैसे तो हम डायरेक्ट लिखते छह और चार का डिफरेंस दो परसेंट बराबर तीन, एक सौ चार बराबर एक सौ छह बराबर, दोनों का रेशियो बना लेते। अब समझो देखो एक सौ चार के प्रॉफिट पे ये बेचा, एक सौ छह के प्रॉफिट पे ये बेचा, सॉरी हाँ ठीक है। अब वो कह रहा था कि विक्रय मूल्यों के बीच नगद अंतर, यहां से अंतर किया तो भैया कितना मिला दो, दो बराबर कितना आता तीन। अब एक सौ चार बराबर निकालते तो एक सेलिंग प्राइस आता, एक तीन बटे में दो गुणे में एक सौ चार। अगर हम निकालते यहाँ से एक सौ छह बराबर तो दूसरा हमें मिलता, तीन बटे में दो गुणे में एक सौ छह होता। तो भैया यहाँ से हम यही चीज डायरेक्ट कर लेते ना, ठीक है, अगला सवाल, एक वस्तु एक निश्चित मूल्य पर बेचा जाता है, इसे इसकी कीमत के 60 परसेंट पे बेचा जाता तो 35 परसेंट की हानि होती, परसेंटेज लाभ बताओ। भाई देखो मार्क प्राइस 100 था, साठ रुपए में उन्होंने क्या किया, ये बेच दिया। तो एक चीज बताओ, जब 60 में बेचा तो सीपी पर 35 की हानि हो गई, यानी कि पैंसठ परसेंट बचा। तो यहाँ से करेंगे ये आ जाएगा, ऐसे काट लें क्या, पाँच एकम पाँच, तेरह पंजे पैंसठ, पाँच दूनी दस हो गया, उधर ही काट लेते तो बारह सौ बटे में तेरह आ गया ये सीपी। अब हमें इससे नहीं मतलब छूट क्या दे रहा क्या नहीं, भैया एक्चुअल हमें प्रॉफिट चाहिए, तो सौ ये रहा, बारह सौ बटे में तेरह ये रहा, तो ये कैंसिल आउट हो गया, रेशियो आ गया तेरह रेशियो में बारह, तो यहाँ पर एक का प्रॉफिट हुआ किस पर, बारह पर, गुणे में सौ कर देंगे, यानी कि यहाँ पर कर देंगे बारह अट्ठे छियानवे, तो आठ हो गया, बचा चार बटे में बारह, यानी कि चार तीन बारह, आठ से एक बटे में तीन परसेंट प्रॉफिट हुआ। यो हमें रियल प्रॉफिट निकालना था। अगला सवाल, ए दस परसेंट के लाभ पर बी को एक सूटकेस भेजता है, बी इसे सी को तीस परसेंट के लाभ पर इतने में बेचता है, ए के लिए क्रय मूल्य बताना। भाई बिल्कुल आसान है, तेरह बराबर अगर देखेंगे तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, ग्यारह दूनी बाईस, कहीं दो के साथ जीरो लिखें, बस कुछ नहीं करना। पेन चलाओगे तो आप टाइम वेस्ट करोगे ना, उतना नहीं करना है भाई, क्यों करना है हमें। यदि एन पेनों का विक्रय मूल्य दस पेनों के क्रय मूल्य के बराबर है, इसमें सौ परसेंट का लाभ होता है, तो एन का मान बताइए। कह रहा था एन पेनों का विक्रय मूल्य यानी कि एन पेनों का सेलिंग प्राइस दस पेनों के क्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि एसपी अपॉन में अगर हम सीपी लिखें तो ये कितना हो गया, दस बटे में एन हो गया। ये तो हमारे हिसाब से हुआ। क्वेश्चन में हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि सौ की चीज हमने दो सौ में बेची तभी तो होगा, बस खत्म हो गया, क्योंकि सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस का रेशियो ऐसे ही तो हम बनाएंगे बस। तो ये कैंसिल आउट हो गया, दो पंजे दस कर देंगे, एन बराबर कितना आ गया, पाँच। अगला सवाल, साढ़े बारह परसेंट लाभ और इतने परसेंट की हानि पर बेची गई दो वस्तुओं के विक्रय मूल्यों के बीच अंतर ज्ञात कीजिए यदि प्रत्येक का क्रय मूल्य चार सौ रुपये है। यानी कि वही बात हो गई कि हमारे हिसाब से सौ सौ क्रय मूल्य रहता था, सौ का मान दिया गया था चार सौ, ठीक है, और इनमें देखो ये लाभ हो रहा है, ये हानि हो रही है यहाँ पर, तो कुल मिलाकर दोनों जुड़ जाएंगे, यानी कि पच्चीस का मान हमें निकालना था, तो पच्चीस चौकू सौ, ये आंसर आ गया। नहीं समझ में आया तो देख लो भाई, साढ़े बारह परसेंट लाभ का मतलब एक बटे में आठ, आठ की चीज नौ में बेची गई, दूसरे में आठ की चीज हानि यानी कि सात में बेची गई, कॉस्ट प्राइस दोनों में बराबर है ना, तो बस खत्म हो गया। सेलिंग प्राइस में अंतर कितना है, दो रुपए का, यानी कि आठ बराबर में चार सौ दे दिया था, दो बराबर निकालना था, आठ पन्ने चालीस हो गया, पाँच दूनी दस, सौ हो गया, सेम बात बनती है बस। अगला सवाल, एक फल विक्रेता ने सौ संतरे अस्सी रुपए में खरीदे, उनमें से बीस सड़े हुए थे, पच्चीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए शेष संतरों को किस मूल्य पर बेचना होगा? भाई अस्सी रुपए में खरीदे तो इस पे हमें पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। अब जो संतरे बचे हैं वो बचे कितने, सौ में से बीस खराब हो गए, अस्सी बचे, इनको एक्स रुपए में बेच देंगे, हमारा प्रॉफिट आ जाएगा निकल कर, बस खत्म हो गया सवाल। तो इधर अस्सी से अस्सी कैंसिल आउट हो गया और इधर हो गया वन पॉइंट टू फाइव, ये एक्स का मान हो गया, खत्म। अगला सवाल।
बारह पैंसठ के खुदरा मूल्य वाली एक मेज के उत्पादन लागत ज्ञात कीजिए। यदि निर्माता 10 परसेंट का लाभ होता है और थोक व्यापारी को 15 परसेंट का लाभ होता है तथा खुदरा विक्रेता को पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। खुदरा मूल्य वाली, यानी कि ये खुदरा मूल्य की बात करा लास्ट वाले प्राइस की, यानी कि निर्माता का ये रहा होगा, फिर 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट, पच्चीस परसेंट बढ़ता रहा होगा। एक बार लिख देते हैं इस तरीके से, लिखना तो नहीं था, ये तो आपको पता है कि ऐसा तो हम लोग लिखते नहीं है, बाकी एक बार लिख लें। इसका मान ये दिया गया था बारह सौ पैंसठ और हमें लिखना कैसे था डायरेक्ट बारह सौ पैंसठ, ऊपर दुनिया भर के सौ आने ही आने, ग्यारह लिखने था, एक सौ पंद्रह लिखना था, एक सौ पच्चीस लिखना था, बस। ठीक है, जितनी जरूरत हो हम लोगों को उतना ही काम करना है, बाकी एक्स्ट्रा करने से वो ज़्यादा नंबर तो देगा नहीं, तो हम लोग भी क्यों करें फिर। ठीक है, तो सबसे पहले ग्यारह से काट लेंगे, ग्यारह कम ग्यारह एक बचा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह पन्ना पचपन हो गया, ये इससे कैंसिल आउट, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, पाँच अट्ठे चालीस हो गया, यानी कि आठ कहीं लिखा है आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु बेचकर मदन ने उसके क्रय मूल्य के एक चौथाई के बराबर लाभ हासिल किया। उसके क्रय मूल्य क्या, क्रय मूल्य अगर चार है तो इसका एक चौथाई हम करेंगे तो एक चौथाई एक आ जाएगा, ये प्रॉफिट हो गया। क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। उसने उसे इतने में बेचा तो क्रय मूल्य बताना भाई, तो हमारे हिसाब से सेलिंग प्राइस क्या हुआ, दोनों को जोड़कर पांच बराबर तीन सौ पचहत्तर हो गया, और हमें निकालना था चार बराबर, पांच सत्ते पैंतीस, पचम पच्चीस गोड़े में चार, चार पंजे बीस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस, यानी कि तीन सौ। अगला सवाल, जब किसी वस्तु को पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है तो उसे पाँच परसेंट की हानि पर बेचे जाने की तुलना में पंद्रह अधिक प्राप्त होता है, उसका क्रय मूल्य बताना है। अब ये सवाल आप लोग बताएंगे। तीन सौ चार का आंसर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। ओरल करना है क्योंकि आपको पता दस बराबर कितना दिया गया था, जहां पर कहीं भी पंद्रह लिखा होगा आंसर तो वो आ जाना, अब सही है कि नहीं है वो आप लोग बता देना। पंद्रह हजार मूल्य का एक घर एक्स ने बाई को इतने लाभ पर बाई दो परसेंट की हानि के साथ एक्स को वापस बेच देता है, तो पूरे लेन देन में हमें बताना क्या लाभ होगा हानि होगी। भैया ये आप खुद से करेंगे। इस टाइप के चार सवाल हो चुके हैं और तीन सौ पाँच का आंसर लिखना है आपको, ए बी सी और डी। ठीक है, और देखो बहुत लोग कमेंट करते हैं, कोई भी दिक्कत हुआ करे सवाल में किसी भी प्रकार की तो nine nine one nine two nine three nine seven seven. ऐसा नहीं है कि जो हमने छोड़ दिए वो रामबाण हो गया, हम नहीं बताएंगे, हम सब बता देंगे भाई, आप एक बार भेज देना बस। हाँ थोड़ा आप ट्राई करके भेजा करो कि मैं ये कर रहा हूँ मेरा क्यों गलत हो रहा है, तो ज़्यादा बेटर आपको समझ में आएगा। अगला सवाल, दो वस्तुओं को इतने और इतने में बेचा जाता है जिस पर 20% और 4% की हानि, कुल लाभ बताना। देखो पहली कंडीशन में अगर 100 है हमारा क्या कॉस्ट प्राइस और 120 हो गया हमारे पास सेलिंग प्राइस, तो हमारे पास प्रॉफिट कितना हो गया, 20 का हो गया। दूसरी कंडीशन में अगर हम लिखेंगे तो सेलिंग प्राइस हमारे पास अगर 100 है और से, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस छियानवे है, तो हमें लॉस कितना हो जाएगा, हमें लॉस हो जाएगा चार। इसका मान हमें पहली कंडीशन में दिया गया था 840, यानी कि सात गुना दिया गया था। यहाँ से करेंगे तो ये 700 हो गया, यहाँ से करेंगे ये गुणे में सात सात और सात दूनी चौदह हो गया। इधर करेंगे हमें इसका मान दिया गया था 960, यानी कि इसका 10 गुना, तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस करेंगे तो 1000 हो गया, इसका भी 10 गुना कर देंगे तो ये कितना हो गया, 40 हो गया। अब यहाँ से भाई कुल मिलाकर देखो हमें कितना प्रॉफिट हुआ, हमें सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ दोनों कंडीशन में, ठीक है। दोनों का कॉस्ट प्राइस अगर हम देखेंगे तो कितना हो गया, सत्रह सौ हो गया। तो हमें इसी सत्रह सौ से डिवाइड करना था, गुणे में सौ करना था प्रॉफिट परसेंटेज के लिए, तो सत्रह पना पचासी और पंद्रह बटे में सत्रह परसेंट प्रॉफिट हुआ। अगला सवाल, दो वस्तुएं जिनके प्रत्येक का क्रय मूल्य इतना है, एक को पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, यदि कुल मिलाकर बीस परसेंट का लाभ होता है तो अन्य दूसरी वस्तु को का बिक्री बिक्री परसेंटेज बताना है, मतलब लाभ परसेंटेज। देखो बहुत आसान है, एक को पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा गया और कुल मिलाकर हमें बीस परसेंट का लाभ हुआ। अब दोनों का कॉस्ट प्राइस बराबर है, यानी कि इनका रेशियो एक रेशियो एक हो गया, इनका डिफरेंस हो गया पंद्रह, तो ये एक बराबर पंद्रह, तो इसका भी एक बराबर पंद्रह हो गया। आपको एलिगेशन में ये भी पता है कि एक नंबर अगर अधिक है तो दूसरा छोटा होगा, तो यहाँ पर छोटा है तो ये कितना होगा, बीस प्लस का पंद्रह होगा, यानी कि इसको पैंतीस परसेंट प्रॉफिट पर बेचना होगा। अब यहाँ पर सीपी का ही रेशियो क्यों आता है, क्योंकि आप PROFIT AND LOSS हमेशा किस पर निकालते हैं, सीपी पर, तो जो भी सापेक्ष में होता है उसी का रेशियो आता है। जैसे कभी-कभी परसेंटेज वाले में भी लिखा लगा देते हैं, तो यहाँ सॉरी एवरेज वाले में, तो एवरेज अपॉन में टोटल नंबर लिखते हैं, तो यहाँ पर टोटल नंबर का रेशियो आता है, ठीक है। अगला सवाल, रवि ने दो साइकिलें समान मूल्य पर बेची, ये इंपॉर्टेंट चीज समान मूल्य पर, लेकिन उसे एक साइकिल पर बीस का लाभ हुआ, दूसरी पर हानि हुई, इस लेन देन में हुई उसकी लाभ और हानि बताना। कभी भी यहाँ पर दोनों चीजें सेम हो परसेंटेज में, बीस यहाँ पर भी बीस यहाँ पर भी, अगर बीस और तीस होता तब ये लागू नहीं होगा, ये ध्यान रखना। तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, बीस गुणे में बीस बटे में सौ, तो यहाँ पर कैंसिल आउट, यानी कि चार परसेंट का क्या होगा, लॉस होगा। जब क्या हो, परसेंटेज दोनों जगह बराबर हो, एक जगह लाभ लिखा हो एक जगह हानि लिखा हो, तो आपका जनरल जो रूल होता है वही काम करेगा। लेकिन अगर परसेंटेज एक जगह बीस कर दे एक जगह तीस, तब ये चीज काम नहीं करेगी। अगला सवाल, एक वस्तु पर दी गई पंद्रह परसेंट की छूट दूसरी वस्तु पर बीस परसेंट छूट के बराबर है, तो दोनों वस्तुओं की कीमत। भाई देखो, अगर हमने एक वस्तु की मान ली पंद्रह परसेंट छूट बराबर है दूसरी वस्तु के बीस परसेंट छूट के, बस खत्म हो गया सवाल। तो एक्स अपॉन में वाई और पाँच चौकू बीस हो गया, पाँच तीन पंद्रह, तो चालीस तीस कहीं लिखा है क्या, चालीस तीस नहीं मिला, तो देखो गुणा करके पंद्रह चौकू चार का अगर मान मान लो साठ है, तो यहाँ पर तीस का मान कितना आ जाएगा, पंद्रह चौकू साठ, पंद्रह तीन पैंतालीस, ये ऑप्शन में नहीं है, यानी कि चार और तीन का रेशियो कहीं मिल रहा है हमें क्या, तो दो चौकू आठ हो गया, दो तीन छः, ये मिल रहा है, तो यही तो आंसर हो गया। बस हमको यही देखना था और किसी में भी आपको नहीं मिलेगा। अगला सवाल, बीस मेजों का क्रय मूल्य एक्स मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर है, इसमें पच्चीस परसेंट का लाभ तो एक्स का मान। बीस मेजों का क्रय मूल्य यानी कि सीपी बराबर हो गया एक्स मेजों के एसपी के बराबर। तो भैया बीस और बटे में हो गया हमारे पास एक्स और एसपी अपॉन में सीपी, ये हमारे हिसाब से रेशियो। लेकिन इसमें अगर देखेंगे तो पच्चीस चौकू सौ, एक बटे में चार, तो चार से एक बढ़ा देंगे तो पाँच बटे चार में बेच रहा है, यानी कि सेलिंग प्राइस पाँच हो गया, चार हो गया, बस खत्म हो गया सवाल। एक्स बराबर कितना आ गया, सोलह। अगला सवाल, छह हजार के लेवल मूल्य पर दो क्रमागत छूटों की वजह से विक्रय मूल्य घटकर हो जाता है। यदि दस और बीस परसेंट की क्रमिक छूट दी गई हो तो हमें बताना कितना हो जाएगा भाई, साठ गुणे में नौ गुणे में आठ, तो आठ छंग अड़तालीस हो गया, गुणे में नौ, नौ अट्ठे बहत्तर हो गया, नौ चौक छत्तीस और सात बयालीस हो गया, फोर डबल टू लिखा है कहीं पर, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ चौक छत्तीस तैंतालीस हो जाएगा, फोर थ्री टू बस। भाई अब आपको क्या करना है, ऐसे तो लिखना नहीं है, किसी को दिखाना नहीं है, क्योंकि नंबर आप चाहे जितना भी लिखो, कम लिखो चाहे ज़्यादा लिखो, नंबर सेम मिल रहे हैं। अगला सवाल, सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपए में बेचने पर पांच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, एक गेंद का क्रय मूल्य। बहुत आसान है भाई, सत्रह का एसपी अगर सत्रह के सीपी के बराबर कर दें तो ना लाभ होता ना हानि होती, लेकिन सवाल के हिसाब से वो ये कह रहा था पांच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि, हानि हमेशा किस पर होती, कॉस्ट प्राइस पर, तो यहाँ पर हो गया क्रय मूल्य के बराबर, बस इसको बराबर कर दो, यानी कि यहाँ से सीपी अगर घटा देंगे तो पंद्रह सीपी हो गया, ये हो गया सत्रह एसपी हो गया, यानी कि एसपी अपॉन में सीपी बराबर में क्या हो गया, पंद्रह बटे में सत्रह हो गया। हमसे पूछा एक गेंद का क्रय मूल्य, तो ये तो सेलिंग प्राइस दिया गया था सत्रह गेंदों का, यानी कि सत्रह गेंदों का सेलिंग प्राइस इतना रुपए है, तो हमें एक गेंद का हमारे हिसाब से पंद्रह था, यानी कि सात सौ बीस बटे में सत्रह हो गया। जब हम सत्रह बराबर निकालेंगे तो सात सौ बीस बटे में सत्रह बटे में पंद्रह गुणे में सत्रह हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया। पंद्रह छक्का नब्बे ज़्यादा हो जाएगा, पंद्रह पना पचहत्तर भी ज़्यादा, पंद्रह चौकू साठ हो गया, बारह बचा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस। क्या बात है भाई, गलत कहाँ हुआ, यहाँ पर गलत हुआ ना, हंस रहे हो गए आप लोग कि वाह भाई वाह ये कैलकुलेशन करते हैं, माफ़ कर दिए ना भाई, और क्या ही बोलूँ। तो ये बारह हो गया, यानी कि बारह बराबर ये हो गया, यानी कि बटे में ये बारह आ जाएगा, तो यहाँ पर करेंगे बारह छंग बहत्तर, तो साठ आंसर आ जाएगा। क्या आया हमारे पास, साठ। अगला सवाल, एक व्यक्ति चौंतीस रुपए में आठ की दर से सेब खरीदता है और उन्हें सत्तावन में बारह की दर से बेच देता है। पैंतालीस का शुद्ध लाभ प्राप्त करने के लिए कितने सेब बेचने होंगे? तो देखो सिंपल सवाल है भाई, यहाँ पर आठ तिया चौबीस कर लो, यहाँ पर बारह दूनी चौबीस कर लो, यानी कि करेंगे तो चौंतीस गुणे में तीन, ये तो सेलिंग प्राइस हो गया, सत्तावन गुणे में दो, ये हमारे पास एसपी हो गया, यानी कि सॉरी ये कॉस्ट प्राइस, ये सेलिंग प्राइस। तीन चौकू बारह, तीन तरका नौ, एक दस हो गया, दो सत्ते चौदह हो गया, दो पंजे दस और एक ग्यारह हो गया। ये मैंने बहुत बार ऑब्जर्व किया है, मुझे लगता है मैं बार बार वीडियो में सीपी की जगह एसपी बोल देता हूँ, मुझे ऐसा लगता है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, बाकी अगर बोल देता हूँ तो इतना तो अंडरस्टूड आप कर ही सकते हैं। यहाँ पर कितने का प्रॉफिट हो रहा है, चार से दो गया, दो गया, बारह का, बारह रुपए का प्रॉफिट हो रहा है जब हम चौबीस बेच रहे हैं। भाई हमने यहाँ पर चौबीस बना लिए थे ना, यहाँ पर भी चौबीस बना लिए थे, तो दोनों जगह कितने बना लिए, चौबीस चौबीस। हमें पैंतालीस का लाभ चाहिए तो चौबीस बटे में बारह गुणे में पैंतालीस हो गया, यानी कि पैंतालीस दूनी नब्बे हमें बेचने होंगे। अगला सवाल करते हैं, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात कीजिए, उस वस्तु पर लाभ इतना है सौ और एक सौ बारह, बस दो पंजे दस, दो छक्के बारह हो जाएगा, पचास हुआ, छप्पन हुआ, पच्चीस हुआ, अट्ठाईस हुआ, खत्म हो गया। अगला सवाल, रुपए दस प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन चॉकलेट खरीदी गई और रुपए दो प्रति नग की दर से बेची गई। यदि व्यापारी को किराए पर पचास रुपए खर्च करने पड़े तो परसेंटेज लाभ बताइए। कह रहा था दस रुपए प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन चॉकलेट। अब यहाँ पर देखना, अगर हम यहाँ पर देखें तो एक नग बेचा गया दो का, तो दो, बारह नग कितने को जाएंगे, चौबीस, यानी कि एक दर्जन, एक दर्जन का प्राइस क्या हो गया, चौबीस रुपए हो गया। दस दर्जन खरीदी थी, यानी कि चौबीस गुणे में दस हमने ये सेलिंग प्राइस बन गया जाके। अब उसने दस रुपए प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन चॉकलेट खरीदी, यानी कि दस गुणे में दस हो गया, प्लस में पचास रुपए उसने किराए पर खर्च कर दिए, ठीक है। तो ये बन गया एक सौ पचास, ये बन गया चौबीस गुणे में दस, ये कैंसिल आउट हुआ इससे, तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, प्रॉफिट कितने का लिया, तीन का, किस पर, पाँच पर, गुणे में सौ हो गया, तो पाँच दूनी दस, बीस तिया साठ परसेंट का लाभ हुआ। अगला सवाल, सुरेश ने एक ओवन उसकी मूल कीमत से दस परसेंट छूट पर खरीदा, उसने खरीद मूल्य से तीस परसेंट की वृद्धि पर बेच दिया, उसने मूल कीमत पर कितने परसेंट का लाभ लिया। अब देखो ये सवाल वही हो गया कि यहाँ पर कुछ चीज थी, इस पर कुछ छूट पर खरीदा और फिर इससे इसको कुछ बढ़ाकर बेच दिया, और मूल कीमत तो यही थी, इससे ही हमें कंपेयर करना था, तो बिल्कुल आसान सवाल हो गया। दस परसेंट की छूट, तीस की वृद्धि, प्लस माइनस माइनस का हो गया दस कोड़े में तीस बटे में सौ हो गया, यानी कि ये कैंसिल आउट हो गया, इधर बचा बीस, बीस माइनस का तीन कर देंगे, यानी कि सत्रह परसेंट आंसर। अगला सवाल, यदि चौबीस पेनों का क्रय मूल्य अठारह पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ परसेंटेज बताना है। भाई देखो चौबीस पेनों का क्रय मूल्य अठारह पेनों के एसपी के बराबर है, छह तिया अठारह हो गया, छह चौक चौबीस हो गया, सीपी का मान तीन हो गया, एसपी का मान चार हो गया, प्रॉफिट एक रुपए का लिया, किस पर लिया, तीन रुपए पर, गुणे में सौ, यानी कि आंसर तैतीस से एक बटे तीन। अगला सवाल, एक खुदरा विक्रेता किसी वस्तु को इतने में बेचता है, इतने का लाभ होता है, यदि उसने वस्तु को इतने में बेचा होता तो उसे होती। देखो सबसे पहली बात तो है कि आठ परसेंट लाभ, यानी कि एक सौ आठ का मान दिया गया था फोर एट सिक्स, हमसे पूछा गया फोर वन फोर का मान, तो इधर करेंगे दो दूनी चार, दो चौकू आठ, दो तिया छः हो गया, दो पंजे दस हो गया, दो चौकू आठ हो गया।
और नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ हो गया, इधर करेंगे तो नौ चौक छत्तीस हो गया, नौ छक्का चौवन हो गया, सत्ताईस दूनी चौबीस चौवन हो गया, दो छक्के बारह, दो चौकू आठ और एक नौ हो गया। ठीक है, अब यहाँ से देखना, अगर हम देखते तो यहाँ पर 108 में बेचते तो 8 परसेंट का लॉस होता, लेकिन दूसरे कंडीशन में यहाँ पर 92 आ गया, यहाँ पर यहाँ पर लॉस कितना होगा 8 परसेंट, क्योंकि माइनस हो रहा है। अगला सवाल, यदि कोई दुकानदार 2700 पर एक वस्तु बेचता है तो 8 परसेंट का लाभ, 3000 पर एक वस्तु को बेचता है तो लाभ बताना। भाई 108, 27 चौकू 108 हो गया। भाई देखो कहने का मतलब है 8 परसेंट मतलब 108 हो गया, बटे में 2700 का मान दिया गया, तो बिल्कुल सेम क्वेश्चन है पिछला वाला। यहाँ पर ये दो जीरो चले गए, तीन एकम तीन किया, तीन नेम सत्ताईस हो गया, बारह नेम है एक सौ आठ होता है, यानी कि एक सौ बीस आ गया, सौ से कितना ज़्यादा हो रहा है बीस, तो बीस परसेंट आंसर। बिल्कुल डिट्टो सेम सवाल है पिछला वाले की तरह। एक विक्रेता पाँच रुपए में आठ नंग के पीस के हिसाब से एक निश्चित संख्या में केले खरीदता है और उन्हें आठ रुपए में पाँच नंग के हिसाब से बेच देता है, परसेंटेज लाभ। भाई यहाँ पर हमने बना लिया पाँच का गुणा करके चालीस, तो इसमें भी हमने आठ पन्ना चालीस नंग, क्योंकि जितने खरीदे उतने ही बेच दिए, तो कॉस्ट प्राइस पाँच गुणे में पाँच, भाई इसमें भी तो गुणा होगा पूरे में। इसी तरीके से एसपी बन गया आठ गुणे में आठ, यानी कि पच्चीस की चीज हमने बेच दी चौंसठ में। अब यहाँ पर देखो ये दोनों, सॉरी ये दोनों ऑप्शन नहीं हो सकते, क्योंकि देखो कितना बढ़ रहा है, पच्चीस दूनी पचास यानी कि सौ परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसका मतलब ये तो दो नहीं हो सकते थे। अगर एक ऑप्शन और छोटा मिल जाता तो हम आंसर जल्दी लगा लेते। बाकी चौदह से पाँच गया तो नौ हो गया, इधर बचा कितना है पाँच, पाँच से दो गया तीन। अब यहाँ पर देखो तेरह का मल्टीपल केवल यही दिख रहा है, भाई ये तो बारह का मल्टीपल है ना, यहाँ पर तेरह तीन उनतालीस आ गया। इस तरीके से डायरेक्ट आप सोच सकते थे। कैंसिल आउट हो गया, चार नेम छत्तीस, चार तीन बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन परसेंट। अगला सवाल, यदि कोई विक्रेता एक नारियल को बत्तीस में बेचता है तो उसे बीस परसेंट की हानि होती है, नारियल का क्रय मूल्य बताना है। भाई आठ बराबर दिया गया था चालीस आंसर। भाई अगर सौ सीपी है और लॉस हमारे पास बीस है तो सेलिंग प्राइस हमारे पास क्या रहा होगा, अस्सी रहा होगा। इसका मान दिया गया था बत्तीस, यानी कि क्या गुना हो रहा था पॉइंट फोर गुना, तो इसका भी पॉइंट फोर गुना कर दो यानी कि चालीस आंसर। अगला सवाल, एक दुकानदार को अपने क्रय मूल्य पर 50 परसेंट का लाभ होने की उम्मीद है, यदि एक सप्ताह में उसकी बिक्री इतने की थी तो उसका लाभ क्या था। भाई देखो अगर 100 है सीपी तो प्रॉफिट 50 हो गया, एसपी हमारे पास क्या हो गया 150, इसका मान दिया गया था साढ़े चार सौ, कै गुना हो रहा था तीन, तो इसका भी तीन गुना कर दो तो आंसर क्या हो गया 150। अगला सवाल, एक पुस्तक का मुद्रित मूल्य सात सौ रुपए है। पुस्तक विक्रेता ने इस पर दस परसेंट की छूट दी। यदि वह अभी भी बीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है तो पुस्तकों की कीमत क्या है? ये सवाल वही है डायरेक्ट एमपी और सीपी का रेशियो वाला। तो यहाँ पर मुद्रित मूल्य यानी कि मार्क प्राइस का मान दिया गया था 120 का मान दिया गया था 700, और हमें निकालना था 10 परसेंट की छूट यानी कि 90 रहा होगा सीपी। भाई डायरेक्ट रेशियो बनाते तो क्या लिखते, 120 और ये 90, बस खत्म हो गया सवाल। यानी कि नौ सत्ते तिरसठ सौ हो गया, बटे में बारह हो गया, तो बारह पंजे साठ हो गया, बारह दूनी चौबीस हो गया, बारह पंजे साठ, पाँच सौ पच्चीस कहीं लिखा है आंसर। अगला सवाल, एक दुकानदार दो वस्तुओं में प्रत्येक को इतने में बेचता है। यहाँ पर देखो क्या कह रहा था, प्रत्येक को, सेलिंग प्राइस हमारा बराबर हो गया, एक पर दस का लाभ दूसरे पर दस की हानि अर्जित करता है, कुल लाभ और हानि परसेंट। हमने बताया था ये परसेंटेज हमारा बराबर हो, तब क्या करेंगे, तब हम करेंगे दस गुणे में दस बटे में सौ, और वो भी हमेशा लॉस का आएगा, यानी कि एक परसेंट का लॉस हो गया। ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, यहाँ पर प्रॉफिट एक तरफ लॉस हो रहा, नहीं तो पता लगे ये सब ना लिखा हो आप करते चले जा रहे। अब यहीं पर कंडीशन, अगर वो 10 परसेंट की जगह 20 परसेंट प्रॉफिट और 10 परसेंट की हानि कर देते तो ये वाला फार्मूला आपका नहीं लगता, ये ध्यान रखना, हर जगह नहीं लग जाएगा, जहां पर ये आपकी रेट दोनों जगह सेम हो वहीं पर लगेगा। अगला सवाल, एक दुकानदार एक वस्तु को इतने में खरीदा और इतने में बेच दिया, लाभ परसेंटेज बताना है। भाई बताओ कुछ बचा है सवाल में क्या? इनमें देख लो पंद्रह से आठ गया तो सात बचा, इधर दो बचा, बटे में एक सौ आठ हो गया, गुणे में सौ हो गया, ये भैया चार बार चला जाएगा, ये हो गया पच्चीस। ठीक है, अब ये सत्ताईस गुणे में चार इतनी बार आ चुका है, अभी कैलकुलेशन अभी जस्ट दो तीन क्वेश्चन करते हुए, तो समझ लो ये याद हो जाना चाहिए आपको। अगर नहीं हो रहा तो फिर कुछ ना कुछ तो कमी है ना, ये दिमाग में चलती हैं चीजें, ऐसा नहीं अपने आप से इतनी बार प्रैक्टिस में आ जाती है वो अपने आप याद हो जाता है। जैसे पंद्रह गुणे में बारह हमने आपको बताया था एक सौ अस्सी याद हो गया अपने आप से, छत्तीस गुणे में तीन आपको हमने बहुत बार बताया कि ये भी याद हो गया, एक सौ आठ होता है। ये याद करने नहीं पड़े हैं अपने आप से, क्योंकि कैलकुलेशन में बहुत यूज हुए। ठीक है, चलो फिर ये हमारे कितने क्वेश्चन हो गए, तीन सौ पच्चीस क्वेश्चन हो चुके हैं। आप नेक्स्ट वीडियो में यानी कि पार्ट नंबर दस में आपका PROFIT AND LOSS समाप्त हो जाए। ठीक है, कोई सजेशन हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, साथ साथ आप तैयारी करते चलिएगा। आपको पता है कि अगर मेन मेन चैप्टर भी करते हैं ना तो आपको लगभग से तीन से चार महीने लगने वाले हैं, तो बहुत लंबा लंबी रेस तय करनी है। ठीक है, अब आप सोच लो छोटी रेस के घोड़े हो या लंबी रेस के, क्या चाहते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, बाकी साथ साथ अदर चैप्टर भी आप कंप्लीट करते चलना, जैसे एडवांस में कुछ मतलब प्रैक्टिस करते चलना, बस मार्क करते चलना। मार्क करते जाओगे तो ये होगा कि जैसे मैं सोल्यूशन कराऊंगा आपको उन्हीं को देखना पड़ेगा, तो मेरे ऊपर फुली डिपेंडेंट आप लोग नहीं रहेंगे। और देखो बार बार पीडीएफ के लिए डिमांड ना किया करो भाई, इतना सब कुछ तो नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से बुक ले लो, इतना कुछ कॉस्टली भी नहीं होता भाई, सैलरी भी तो उससे ज़्यादा कई गुना लोगे, ये भी तो सोचो। अब किसी बुक ने, किसी ने बुक पे मेहनत की है, मैं उसको ऐसे ही पब्लिक कर दूं, ये भी तो अच्छा नहीं लगता है, उनकी भी मेहनत है भाई, हमारे जैसे पचास लोग उनके अंदर काम कर रहे होंगे, तो सोचो भाई, हम लोग अगर उनके अंदर काम कर रहे होते, अगर प्रॉपर सेल नहीं होती वो हमको सैलरी कहाँ से देते, नहीं दे पाते ना। PROFIT AND LOSS की बात अलग हो गई भाई, वो तो हर कोई चाहता है प्रॉफिट हो। तो ये चीज़ सोचो थोड़ा, वो कितनी कोई कॉस्टली भी नहीं है भाई, अगर आप इधर उधर फालतू का बचाओगे ना तो वो भी हो जाएगा। बाकी जिनके साथ समस्याएं वो थोड़ा कोऑपरेट करें और इस तरीके से चीज़ें करते चलें, ठीक है। तो वीडियो अगर कंप्लीट देख लिया और डन आपको लिखना है, क्योंकि हर वीडियो में आपको बोलते हैं डन लिखने से हमें भी मोटिवेशन मिलता है कि इतने लोग कंटिन्यू देख रहे हैं। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।